Hello students, आप सभी का अक्षय एजुकेशन के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। पिछले क्लास में हमने mathematics का एक टॉपिक सदिश कंप्लीट किया था। आज हम उस टॉपिक के प्रश्नोत्तरी को लेकर उपस्थित हुए हैं। फर्स्ट question है, यदि एक त्रिभुज के शीर्षों के स्थिति सदिश six i plus four j plus five k, four i plus five j plus six k तथा five i plus six j plus four k हो तो त्रिभुज है। अब हमें उस त्रिभुज के बारे में जानकारी लेनी है। यहाँ एक त्रिभुज है जिसके स्थिति सदिश दिए हुए हैं। स्थिति सदिश है मतलब फर्स्ट वाले vector को O A four i plus five j, first सदिश है six i plus four j plus five k. दूसरा वाला जो शीर्ष है उसका स्थिति सदिश O B four i plus five j plus six k और तीसरा वाला जो स्थिति सदिश है उसको ओ सी से व्यक्त किया जाए तो five i plus six j plus four k. हमें ये जो शीर्ष है स्थिति सदिश है ये समकोणीय है, समद्विबाहु है, समबाहु है या इनमें से कोई नहीं, इसकी जांच करनी है। समकोणीय त्रिभुज की जांच हम जानते हैं। इनमें से हमें सबसे पहले सदिश ए बी का मान ज्ञात करना है। सदिश ए बी का मतलब होगा O B minus O A. B वाले सदिश में से ए वाले सदिश का मान यदि आपस में घटाया जाए तो ए बी सदिश प्राप्त होगा, तो four i minus six i minus का two i, five j minus four j plus का j and six k minus five k plus का k cap. Vector B C, C वाले सदिश में से बी वाले सदिश को घटाया तो बी सी प्राप्त होगा आई कैप प्लस का जे कैप माइनस का टू के कैप। सेम इसी प्रकार से ए सी या सी ए ज्ञात किया तो सी ए मतलब ए के स्थिति सदिश में से सी के स्थिति सदिश को आपस में घटाया तो six i minus five i plus का i cap, four j minus six j minus का टू जे कैप और five k minus four k cap तो प्लस का के कैप। अब ये तीनों के स्थिति सदिश दिए हुए थे।
ये ओ ए है, यदि ये ओ बी है, ये ओ सी है, तो हमने ए बी, बी सी और ए सी का मान निकाल लिया। अब समकोणीय के लिए क्या ज्ञात की जाती है, पाइथागोरस प्रमेय का उपयोग होता है। अगर इनमें से किन्हीं भी दो सदिशों के परिणाम के वर्ग का योग तीसरे सदिश के परिमाण के बराबर हो तो वह शीर्ष समकोणीय त्रिभुज के शीर्ष होते हैं। यदि इन तीनों की जो दूरियां है वो समान है तो वह समबाहु त्रिभुज होगा। समद्विबाहु का मतलब दो भुजाएं समान होती है। यदि इनमें से किन्हीं दो सदिशों की दूरियां समान है तो वह समबाहु त्रिभुज कहलाएगा, समद्विबाहु त्रिभुज कहलाएगा। सबसे पहले यहाँ ए बी था तो इस ए बी का मोड निकाला। यहाँ ए बी का जो मोड है वो आ जाएगा अंडर रूट माइनस दो का स्क्वायर चार प्लस एक प्लस एक बराबर अंडर रूट छः। यहाँ पर मान निकाला mod B C under root एक प्लस एक माइनस दो का स्क्वायर करेंगे तो प्लस चार बराबर अंडर रूट छः। और मोड सी ए निकाला, मोड सी ए निकालने पर यहाँ पर माना गया एक प्लस चार प्लस एक बराबर अंडर रूट छः। यहाँ तीनों जो सदिश चल रहे थे ए बी, बी सी और ए सी या सी ए, इनके परिमाण का मान समान है। इसका मतलब यह जो शीर्ष है यह एक समबाहु त्रिभुज के शीर्ष होंगे। तो यहाँ पर हमारे पास में समबाहु त्रिभुज के शीर्ष होंगे, क्योंकि mod A B, mod B C और मोड सी ए, अतः त्रिभुज समबाहु त्रिभुज होगा। तो फर्स्ट जो हमारे पास में आंसर आया वह है समबाहु त्रिभुज। सेकंड question है, दो बिंदुओं ए व बी का स्थिति सदिश दिया हुआ है और ए बी का परिमाण निकालना है। सिंपल सी कंडीशन, यदि पहले वाले को O A I plus J minus K से व्यक्त किया और बी का स्थिति सदिश ओ बी से व्यक्त किया two I minus J plus K cap, तो सदिश ए बी का जो मान होता है वो होता है O B minus O A. अपन को डायरेक्ट इस दूसरे सदिश में से पहले सदिश को घटाना है, two I minus I, I cap minus J minus J minus two J cap और K minus minus plus two K cap. ये vector ए बी आ गया, हमें ए बी का परिमाण ज्ञात करना है। परिमाण निकालने के लिए अंडर रूट आई के घटक का स्क्वायर एक प्लस चार प्लस चार अंडर रूट नौ बराबर तीन। इसका मतलब जो सदिश ए बी है उसका परिमाण तीन के बराबर आएगा। नेक्स्ट question, सदिश i plus J plus K, i minus I plus J plus K, I minus J plus K and I plus J minus K के परिणामित की दिक् कोज्याय है। तो ये सदिश है, यदि इन चारों सदिश को vector A, vector B, vector C और vector डी से व्यक्त किया जाए तो पहले वाले सदिश को मान लिया i plus J plus K, दूसरा वाला सदिश है minus I plus J plus K, तीसरा सदिश है i minus J plus K और चौथा जो सदिश है वह है i plus J minus K। परिणामी, तो परिणामी जो सदिश होगा उसे मान लो vector आर लिख दिया, तो परिणामी सदिश हो गया vector A plus vector B plus vector C plus vector D। दो तीन चार पांच जितने भी सदिश दे उनका परिणामी सदिश सदैव उन सदिशों के योग के बराबर होगा। तो A plus B plus C plus D, यदि इन चारों सदिशों का योग किया जाए, I minus I cancel, plus I plus I two I, J plus J two J minus J plus J cancel plus two J, K plus K two K plus three K minus K तो प्लस टू के, ये परिणामी सदिश आ गया। लेकिन हमें इसमें दिक् कोज्याय पूछा है। हम जानते हैं जो आई जे के के गुणांक होते हैं वो दिक् अनुपात होते हैं, और दिक् अनुपातों को दिक् कोसाइन में परिवर्तित करने के लिए उन घटकों में उसके परिणाम का भाग लगा दिया जाता है। तो हमारे पास इस आर का परिमाण आ गया अंडर रूट चार प्लस चार प्लस चार अंडर रूट बारह, जिसे हम लिख सकते हैं दो अंडर रूट तीन। अब मात्रक सदिश बनाना है क्योंकि दिक् कोज्याय है, यहाँ पर जो गुणांक चल रहे हैं आई जे के के वो दिक् अनुपात है, तो मात्रक सदिश या डायरेक्ट दिक् कोज्याय लिखे, दिक् कोज्याय हो जाएगी। इसके आई के घटक में इस परिणामी सदिश का भाग लगाया two upon two root three, two upon two root three, और इसके के वाले गुणांक में भी डिवाइड दिया तो two upon two root three, two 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 upon cancel तो one upon root three, one upon root three, one upon root three. तो हमारे पास इस सदिश के परिणामी सदिश की जो दिक् कोसाइन है वो one upon root three, one upon root three, one upon root three, option D. Next question, एक शून्य सदिश रखता है। अब शून्य सदिश ऑप्शन है कोई भी दिशा, कोई दिशा नहीं, कई दिशाएं, इनमें से कोई नहीं। अब शून्य सदिश है, शून्य सदिश की परिभाषा क्या होती है? एक ऐसा सदिश जो किसी एक बिंदु से प्रारंभ होकर पुनः उसी बिंदु पर समाप्त हो, अर्थात जिसका प्रारंभिक तथा अंतिम बिंदु समान हो, शून्य सदिश कहलाता है। एक परिभाषा और देखी थी, वह सदिश जिसका परिमाण जीरो है, तो जो शून्य सदिश होता है।
Zero I zero J zero K. कोई सा भी सदिश है उसे हम zero I zero J zero K से व्यक्त करेंगे, क्योंकि इसका जो परिमाण होगा वो सदैव जीरो के बराबर होगा। अब कोई भी सदिश है उसे हम किसी भी दिशा में मान सकते हैं, क्योंकि उसका जो गुणांक है जीरो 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 वो किसी भी दिशा में कहीं भी संभव है। इसलिए यह एक सत्य कथन है कि एक शून्य सदिश हमेशा कोई भी दिशा रख सकता है। नेक्स्ट question, यदि एक त्रिभुज एबीसी के शीर्षों के स्थिति सदिश, फिर अभी जो पहला question किया था सेम वही सवाल आ गया। पहला सदिश सेवन जे प्लस टेन के, यहाँ पर आई का गुणांक जीरो है। सेकंड और थर्ड त्रिभुज पहचानना है, समबाहु, समद्विबाहु, समबाहु, विषमबाहु और समकोण त्रिभुज और समद्विबाहु भी, मतलब ये दोनों कंडीशन एक साथ पॉसिबल होगी। दो दूरियां समान होगी और उन दोनों का जो योग है वो किसी तीसरे दूरी के परिमाण के वर्ग के बराबर हो, अर्थात पाइथागोरस प्रमेय को भी संतुष्ट करे तो वह समकोण त्रिभुज बन जाएगा। तो यहाँ पर हम डायरेक्ट निकालते हैं, यदि इस सदिश को हमने ओ ए, इस सदिश को हमने ओ बी और इस सदिश को हमने यदि ओ सी माना, तो सबसे पहले हम ए बी निकालते हैं। ए बी का मतलब होता है ओ बी माइनस ओ ए। इस ओ बी में से इस ओ ए सदिश को घटाया तो माइनस आई, वहां आई का गुणांक नहीं है तो minus I, six J minus seven J तो minus J, six K minus ten K तो माइनस फोर के। ए बी का परिमाण भी निकाला, root one plus one plus sixteen root eighteen. फिर बी सी सदिश ज्ञात किया, बी सी का मतलब ओ सी माइनस ओ बी, तो यहां से इसमें से इस ओ बी वाले सदिश को माइनस किया तो minus four I minus minus plus I तो minus three I cap, nine J minus six J plus three J cap, six K minus six K is equal to zero. B C का परिमाण निकाला, root nine plus nine under root eighteen. तीसरा जो सदिश है वह हमने निकाला ए सी सदिश। ए सी का मतलब ओ सी माइनस ओ ए, इस ओ सी वाले सदिश में से इस ओ ए वाले सदिश को माइनस किया तो माइनस का फोर आई, वहां आई का गुणांक नहीं है तो माइनस का फोर आई, नाइन जे यहाँ सेवन जे तो प्लस का two J, six K minus ten K तो माइनस फोर के। ए सी का जो परिमाण आएगा mod sixteen plus four plus sixteen, ये हो गया अंडर रूट।
thirty six is equal to six. अब यहाँ हमको पहचानना है कि क्या मान प्राप्त हो रहा है समबाहु त्रिभुज के लिए। तीनों जो सदिश है, भुजाएं हैं ए बी, बी सी और ए सी, उनका परिमाण जो परिणामी दूरी है वो समान होनी आवश्यक है, डिफरेंट है, इसका मतलब समबाहु त्रिभुज नहीं है। विषमबाहु दो दूरियां समान है, तीसरी अलग है। समद्विबाहु के लिए कोई भी दो दूरियां समान होनी चाहिए, समान है मतलब समद्विबाहु की कंडीशन का पालन कर रहा है। लेकिन आगे समद्विबाहु के साथ में समकोण भी है। अब इससे हमें यह पता लग गया कि समबाहु नहीं है, विषमबाहु नहीं है, क्योंकि दो दूरियां समान आ गई। अब सेकंड ऑप्शन होगा या फोर्थ ऑप्शन होगा, तो हमको चेक और करना है, क्योंकि सेकंड ऑप्शन फोर्थ ऑप्शन में भी दिया हुआ है, तो हमें एक समकोण की कंडीशन और लगानी है। तो समकोण त्रिभुज के लिए क्या चेक करते हैं, किसी भी कोई से भी दो सदिश जिनके परिमाण का वर्ग किसी दूसरी तीसरी जो दूरी बचेगी उसके परिमाण के वर्ग के समान हो, तो रूट एटीन प्लस रूट एटीन, इसका मतलब सदिश ए बी के परिमाण का वर्ग सदिश बी सी के परिमाण का वर्ग, इसको सॉल्व किया तो यहाँ रूट अट्ठारह, इसको सॉल्व किया तो अट्ठारह प्लस अट्ठारह इक्वल टू छत्तीस। अब ये छत्तीस है तो छः का स्क्वायर कितना हो गया छत्तीस, इसका मतलब ये किसके बराबर हो गया, इसको हम लिख सकते हैं मोड ए सी का स्क्वायर। तो साथ में ये पाइथागोरस प्रमेय को भी सरल कर रहा है, इसका मतलब ये समद्विबाहु त्रिभुज के साथ साथ समकोण त्रिभुज भी है। नेक्स्ट question, बिंदुओं two A minus three B व three A minus two B को मिलाने वाली रेखा को दो अनुपात तीन में अंत्य विभाजित करने वाले बिंदु का स्थिति सदिश, अंत्य विभाजित करने वाले बिंदु का स्थिति सदिश ओ आर। फॉर्मूला पढ़ा था हमने, M vector B plus N vector A upon M plus N. फॉर्मूले में वैल्यू पुट करो, डायरेक्ट इसका आंसर ज्ञात होगा। एम और एन, एम का मान दो, एन का मान तीन। फर्स्ट vector ये vector ए, सेकंड वाला जो मान है वो vector बी, तो फॉर्मूला यूज किया M three A minus two B plus three two A minus three B upon two plus three. Solve कर रहा हूँ, six A plus six A twelve A, minus का फोर बी और माइनस का नाइन बी, तो minus four minus nine minus का thirteen B upon three plus two five. तो इसका जो ऑप्शन होगा twelve upon five A minus thirteen upon five B, second option आ जाएगा। नेक्स्ट question है, यदि सदिश three i plus j minus five k तथा a i plus b j minus fifteen k समरेखीय है, समरेखीय या समांतर कुछ भी दोनों में से कंडीशन पूछ ले तो इसकी एक ही कंडीशन अप्लाई की जाती है, इनके आई, जे और के के घटकों का जो अनुपात होता है वह सदैव समान होगा। तो यदि ये a one b one c one, इसे हम a one b one c one, इसे हम a two b two c two लिखें तो तीनों का जो अनुपात है वो समान होगा। तो यहाँ पर कंडीशन क्या आएगी, a one upon a two equal to b one upon b two equal to c one upon c two. A one upon a two three upon a, b one upon b two one upon b, c one का मान माइनस फाइव और सी टू का मान माइनस फिफ्टीन। इसको और सॉल्व किया, three upon a one upon b equal to one upon three. अब पहले और तीसरे पद को आपस में सॉल्व करेंगे तो three upon a one upon three, cross multiply कर दो, a equal to nine. Same इसी प्रकार से one upon b equal to one upon three, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई किया तो बी इक्वल टू थ्री, तो a equal to nine and b equal to three. Fourth option. Next question है a dot i i plus a dot j j plus a dot k k equal to, इसका मान ज्ञात करना है। यहाँ आई और इस ब्रैकेट के बीच में ना तो अदिश गुणनफल है ना ही सदिश गुणनफल है। डायरेक्ट जो भी इसका एक कांस्टेंट मान आएगा वो डायरेक्ट आई से गुणा होगा, ऐसे यहाँ वाला मान डायरेक्ट जे से गुणा होगा और यहाँ वाला डायरेक्ट मान जो है वो के से गुणा होगा। तो सदिश ए है तीनों में, तो कोई भी सदिश ए अपन ने मान लिया a equal to a one i b one j c one k मान लिया, तो ए डॉट आई, इसको आई के साथ में डॉट किया तो a one, a dot j, इसको जे के साथ में डॉट करोगे तो जे डॉट जे वन होगा तो b one, a dot k c one. इन तीनों में इसके मान रखे तो हमारे पास ये मान प्राप्त हो जाएगा। इसको आगे सॉल्व किया यहाँ से तो मान आ गया a one i cap plus इसका मान रख दिया यहाँ से तो बी वन जे कैप, और यहाँ से इसका मान रख दिया तो plus c one k cap. सरल करने पर ये मान आ गया और ये सदिश वापस जो अपन ने सदिश माना था vector ए उसी के बराबर प्राप्त हो गया। इसका मतलब इसका जो मान है वो सदिश ए के बराबर है, option number A. Ninth question, A तथा बी असमदिश सदिश है। असमदिश, असमदिश का मतलब असमान दिशा में है। अब असमान दिशा में है तो ए डॉट बी का क्या मान होगा? देखिए ये मूल बिंदु है, यहां पर vector ए है इस दिशा में, तो यहां पर vector बी है इस दिशा में। हमें इनका अदिश गुणनफल निकालना है, तो ए डॉट बी का मान क्या आएगा? फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, mod of A mod of B cos theta. जब दो सदिश एक दूसरे के समांतर या संरेख है परंतु दिशा अलग अलग है तो उनके मध्य का कोण पाई के बराबर होता है, क्योंकि यहां से लेकर यहां तक का जो कोण है वो पाई होगा। इसका मतलब थीटा बराबर पाई। क्यों? क्योंकि यहाँ पर असमदिश सदिश दिया हुआ है, तो यहाँ हमारे पास थीटा की जगह जैसे ही पाई रखा, mod of A mod of B cos pi, और कॉस पाई का मान हम जानते हैं माइनस वन होता है, तो माइनस का mod of A mod of B, तो इसका option number second. Next question है, यदि ए बी सी ऐसे एकक सदिश, एकक सदिश इसका मतलब mod of A mod of B mod of C is equal to one. फिर आगे कह रहा है A plus B plus C equal to zero, तो A dot B plus B dot C plus C dot A, इसका मान ज्ञात करना है। यहाँ पर ये A plus B plus C का मोड है, तो जहां भी A plus B plus C, A plus B minus C, अर्थात किन्हीं भी दो सदिश या तीन सदिशों का योग या अंतर कुछ भी दे दे या पूछ ले तो हम उसके स्क्वायर से ही सवाल को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ हम A plus B plus C मान इसका निकालना है, हम करेंगे इसका square, A plus B plus C dot A plus B plus C. किसी भी सदिश को स्वयं के साथ में अदिश गुणनफल करेंगे तो सदैव उसके परिमाण का वर्ग प्राप्त होगा। यहाँ इसका मान दिया हुआ है जीरो, ये रख दिया, इसका मान आ गया जीरो, और इनको सॉल्व करने पर ए ए से गुणा होकर होगा mod of A square, B B से गुणा होकर mod of B square, C C से गुणा होकर हो जाएगा मॉड ऑफ सी स्क्वायर। बाकी कौन कौन सी स्थितियां बच गई? ए डॉट होगा बी से सी से, तो क्या माना गया A dot B plus A dot C, B dot होगा ए से और सी से। अब बी डॉट ए कहूं या ए डॉट बी कहूं एक ही बात है, इसका मतलब ये डबल कर दिया, और बी को सी के साथ में डॉट करके लिख दिया तो प्लस का बी डॉट सी। फिर सी को डॉट करना है ए के साथ, अब सी डॉट ए करो या ए डॉट सी करो ये भी एक ही बात है, क्योंकि क्रम विनिमय नियम का पालन करता है, ये भी डबल हो गया। एंड सी डॉट बी कहो या बी डॉट सी कहो ये भी एक ही बात है, ये भी डबल हो गया। अब मान रख दो इनके, zero mod A mod B mod C, इन सबका मान है one plus one plus one, आगे वाले स्टेप में से टू कॉमन आ गया, A dot B B dot C C dot A, तो A dot B plus B dot C plus C dot A equal to one plus one plus one three, तो माइनस थ्री, और इस टू का डिवाइड लगाया तो minus three by two, option number third. Eleventh question है, यदि इकाई सदिशों ए तथा बी के बीच का कोण, फिर पहला शब्द जो दे दिया वो है इकाई सदिश, इसका मतलब mod A mod B is equal to one के बीच का कोण थीटा हो तो cos theta by two, cos theta by two का मान निकालना है। अब कॉस थीटा बाई टू का मान निकालने के लिए यहाँ पर जो भी कंडीशन है ये देखो सब a plus B A minus B के रूप में है, तो हम ए प्लस बी या ए माइनस बी के रूप में इसको सॉल्व करते हैं। ए प्लस बी के मोड का स्क्वायर किया, ए प्लस बी के मोड का स्क्वायर किया तो इसको हम लिख सकते हैं A plus B dot A plus B, ये बन जाएगा mod A square mod B square और ए डॉट बी और बी डॉट ए, तो two A dot B, A plus B का होल स्क्वायर इक्वल टू इसकी value one plus one plus two, A dot B का वापस फॉर्मूला अप्लाई किया तो यह हो जाएगा mod of A mod of B cos theta. अब आगे इसको सॉल्व किया, mod A plus B as it is, one plus one two और आगे टू, ये भी वैल्यू रखी तो वन, तो ये हो गया two plus two cos theta. Mod A plus B का whole square equal to two common आ गया वन प्लस कॉस थीटा। अब वैल्यू हमको निकालनी है कॉस थीटा बाई टू की, इसका मतलब यहाँ पर हमें फॉर्मूला अप्लाई करना है। और एक कंडीशन जनरली जहाँ भी कॉस के साथ में वन आ जाता है तो हम कॉस का हमेशा ऐसा फॉर्मूला अप्लाई करते हैं जिससे वो एक कैंसिल आउट हो जाए, कैंसिल हो जाए। तो यहाँ पर कॉस थीटा का जो फॉर्मूला अप्लाई कर रहे हैं वो फॉर्मूला हो जाएगा one plus two cos square theta by two minus one, ये वन से वन कैंसिल, ये मल्टीप्लाई किया तो a plus B mod square equal to four cos square theta, four को इधर डिवाइड में ले जाओ cos square theta by two, तो cos square theta by two is equal to one by four A plus B के मोड का स्क्वायर। हमें कॉस थीटा बाई टू का मान चाहिए तो वर्गमूल ले लिया, स्क्वायर रूट लिया, तो हमारे पास वैल्यू आ गई cos theta by two equal to one by two mod of A plus B.
Option number second. Same इसी प्रकार से एक question और है, यहीं पर ही मैं वो question लिख देता हूँ। यदि ए और बी इकाई सदिश है तो जो साइन थीटा बाई टू होता है उसका जो मान होता है वो होता है one by two mod of A minus B. ध्यान रखिएगा कॉस थीटा बाई टू में one by two mod of A plus vector B होता है, जबकि साइन थीटा बाई टू में one by two mod A minus B होता है। डायरेक्ट रिजल्ट ध्यान रखना, नहीं तो हमें इतनी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी। नेक्स्ट question है, यदि ए व बी के मापांक बराबर है, मतलब मोड ए बराबर मोड बी, तथा उनके बीच का कोण 120 डिग्री है तो थीटा बराबर 120, तथा ए डॉट बी बराबर माइनस आठ है तो मोड ए का मान निकालिए। सारी वैल्यू अपन को दी हुई है, केवल फॉर्मूले में जो जो वैल्यू गिवन है उनका मान रख दो, मोड ए का मान ज्ञात हो जाएगा। तो ए डॉट बी का मान साथ में दिया हुआ है माइनस एट, ए डॉट बी का मतलब mod of A mod of B cos theta minus eight. A और बी आपस में बराबर है परिमाण, तो बी की जगह भी हम मोड ए लिख सकते हैं। ये मोड ऑफ ए का स्क्वायर बन गया, cos theta 120 equal to minus eight. अब 120 को अपन फैक्टर करके लिखते हैं, 90 प्लस थर्टी भी लिख सकते हैं, 180 माइनस सिक्सटी भी लिख सकते हैं। 180 माइनस सिक्सटी को अपन बोल सकते हैं 120, तो 120 को लिख दिया 180 माइनस सिक्सटी, इसको आगे सॉल्व किया, mod of A square cos ये होगा pi minus theta. Pi minus theta means ये पाई होता है, पाई में से माइनस हो रहा है 180 में से, 180 में से माइनस करोगे तो एंगल जो है वो सेकंड कोऑर्डिनेट में आएगा, और सेकंड कोऑर्डिनेट में जो कॉस का साइन होता है वो नेगेटिव होता है, क्योंकि सेकंड कोऑर्डिनेट में हमेशा साइन और कोसेक ही पॉजिटिव होते हैं, बाकी चार जो त्रिकोणमितीय फलन है वो सारे के सारे इस कोऑर्डिनेट में नेगेटिव होते हैं। तो इसका जो मान आया वो होगा माइनस का कॉस थीटा, और थीटा की जगह जो वैल्यू है वो है sixty minus eight. Mod of A square minus cos sixty, cos sixty की value one by two minus eight, minus से माइनस कैंसिल हो गया, mod A square equal to sixteen, square root लिया फोर, तो मोड ए बराबर mod B equal to four, option number third.
नेक्स्ट question है, मोड ए मोड बी का मान दिया हुआ है, ए और बी के बीच का कोण 120 दे दिया, four A plus three B के मोड की वैल्यू निकालनी है। अब four A plus three B की वैल्यू निकालनी है, देखो फिर दो सदिश आ गए, उनका योग आ गया। हम जानते हैं कोई से भी दो सदिश जब उनका योग या अंतर के रूप में पूछेंगे तो हम उसका स्क्वायर करके मान स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ भी जो सॉल्यूशन है वो हम क्या लिखेंगे, four A plus three B का square is equal to four A plus three B dot four A plus three B. Multiply किया, फोर फोर से मल्टीप्लाई होकर sixteen A square, three three से मल्टीप्लाई होकर नाइन बी स्क्वायर। अब ए और बी वाले को जब डॉट करेंगे तो ये हो गया ट्वेल्व ए डॉट बी, फिर ट्वेल्व बी डॉट ए, और A dot B B dot A आपस में बराबर होगा, तो ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व दोनों को ऐड कर देंगे क्योंकि आपस में बराबर है, twenty four A dot B. Solve किया, sixteen mod of A square nine mod of B square plus twenty four mod of A mod of B cos theta. Sixteen mod A is equal to three, direct square करके ही लिख रहा हूँ, nine plus nine mod of B is equal to four, तो फोर का square sixteen plus twenty four three four cos one twenty. अभी अभी हमने कॉस वन ट्वेंटी की वैल्यू निकाली थी माइनस वन बाई टू, तो मैं यहाँ डायरेक्ट वही वैल्यू लिख रहा हूँ क्योंकि लास्ट question में हमने वो वैल्यू देख ली थी। ये हो गया one forty four plus one forty four plus इसको मल्टीप्लाई करेंगे, चार को तीन से गुना कर दो बारह, बारह को इससे गुना करेंगे इकतीस, तीन सौ बारह, वापस गुना किया बारह, चार से गुना किया अड़तालीस, दो सौ अट्ठासी माइनस कॉस एक सौ बीस की वैल्यू माइनस एक बटा दो, सरल किया, कैंसिल किया, one forty four plus one forty four two eighty eight minus one forty four, one forty four cancel, तो अपने पास में एक वैल्यू आ गई वन फोर्टी फोर। ये वैल्यू आई four A plus three B के मोड का स्क्वायर, जबकि हमें four A plus three B की वैल्यू चाहिए थी। दोनों का वर्गमूल लो, वर्गमूल लेने पर हमारे पास four A plus three B की जो वैल्यू आएगी वो एक सौ चौवालीस का वर्गमूल बारह, तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड।
नेक्स्ट question है, mod A mod B mod C की वैल्यू दी हुई है, A plus B plus C वापस जीरो है, ये वापस यहाँ पर मोड है, ये जीरो दिया हुआ है, और A dot B plus B dot C plus C dot A, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है। वही formula A plus B plus C का स्क्वायर करके सॉल्व करेंगे, यह होगा A plus B plus C dot A plus B plus C, इसकी वैल्यू दी हुई है ज़ीरो, और आगे जो वैल्यू आती थी वो था mod A square mod B square mod C square और double A dot B B dot C plus C dot A. ये question भी हम पहले सॉल्व कर चुके हैं, जिसमें ए बी सी मात्रक सदिश थे, उनकी वैल्यू हमने वन रखी थी। अब इनके मान अपन को दे दिए केवल। यहाँ A dot B plus B dot C plus C dot A, इसकी वैल्यू निकालनी है तो मोड ए ये डबल, ये तीनों वैल्यू राइट साइड में ले जाओ स्क्वायर करके, तो nine plus one plus sixteen, और ये जो तीनों वैल्यू है ये राइट साइड में जाकर माइनस में आएगी, तो इसके आगे माइनस साइन लगा दो। यहाँ value A dot B plus B dot C plus C dot A equal to minus का twenty six divided by two equal to minus का thirteen, option number A. Next question, question number fifteen, सदिश three I plus J plus two K तथा सदिश two I minus two J plus four K के बीच का कोण है। यदि सदिश को vector ए सदिश, दूसरे सदिश को vector बी सदिश माना, तो दोनों सदिशों के मध्य का कोण cos theta vector A dot vector B upon vector A mod and mod vector B. A dot B को सरल किया, तीन दो से गुणा हो गया छः, एक माइनस दो से गुणा हुआ माइनस दो, दो चार से गुणा हुआ प्लस का आठ, upon mod of A under root तीन का स्क्वायर प्लस एक का स्क्वायर प्लस दो का स्क्वायर, तो नौ प्लस एक प्लस चार, अंडर रूट मोड बी का स्क्वायर तो चार प्लस चार प्लस सोलह, ऊपर वैल्यू आ गई बारह, twelve upon root fourteen root twenty four. Cos theta equal to twelve upon root fourteen रूट ट्वेंटी फोर, दोनों रूट वाले संख्याओं को एक साथ लिखा। ट्वेल्व अपॉन फोर्टीन को लिख सकते हैं two multiply seven and twenty four को two multiply twelve, twelve upon two, seven multiply two, six upon root eighty four. और Solve किया, सिक्स अपॉन एटी फोर को लिख सकते हैं four multiply twenty one, six upon two root twenty one, three upon root twenty one. ये कॉस थीटा की वैल्यू आ गई, तो theta equal to cos inverse three upon root twenty one, theta equal to cos inverse three upon root twenty one. लेकिन कॉस इनवर्स में यहाँ केवल दो ही ऑप्शन है, two upon root seven, two upon root five, जबकि यहाँ पर three upon root twenty one आ गया। बाकी दो अदर ऑप्शन है वो साइन इनवर्स में है, तो कॉस इनवर्स में यदि आंसर नहीं है तो हम इसे साइन इनवर्स में भी चेंज कर सकते हैं। अब कॉस इनवर्स, कॉस इनवर्स में है आधार बटा कर्ण, जिसे हम साइन इनवर्स में चेंज करेंगे तो वो है साइन थीटा बराबर लंब बटा कर्ण। तो इस कॉस इनवर्स को यदि हमने साइन इनवर्स में परिवर्तित किया तो साइन इनवर्स का मान होता है लंब बटा कर्ण, लंब का मतलब अंडर रूट कर्ण का स्क्वायर मतलब इक्कीस माइनस आधार का स्क्वायर, और आधार का मान है तीन बटा नौ बटा कर्ण अंडर रूट इक्कीस। साइन इनवर्स ऊपर वाले स्टेप में आ गया अंडर रूट बारह बटा अंडर रूट इक्कीस। अंडर रूट बारह को हम लिख सकते हैं theta equal to sine inverse under root बारह चार गुणा तीन, जिसे हम टू रूट थ्री लिख सकते हैं, और नीचे अंडर रूट इक्कीस, अंडर रूट इक्कीस को हम root three multiply root seven लिख सकते हैं। रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल, तो थीटा की जो वैल्यू हो गई वो sine inverse two upon root seven. तो फॉर्मूला जो था वो कॉस थीटा में था, theta equal to cos inverse में आंसर प्राप्त होता है, लेकिन ऑप्शन में कॉस इनवर्स वाला आंसर मैच नहीं कर रहा, तो हमने उसे साइन इनवर्स में चेंज किया, जिससे हमारे पास में इसका answer sine inverse two upon root seven प्राप्त हुआ, option number B. Next question, एक त्रिभुज एबीसी के शीर्षों के स्थिति सदिश क्रमशः एबीसी के दिए हुए है, कोण एबीसी ज्ञात करना है। हम त्रिभुज में जानते हैं जो कोण निकाला जाता है वो दो आसन्न भुजाएं या क्रमागत भुजाओं के मध्य निकाला जाता है। यदि यहाँ ए बी सी है तो जो कोण होगा वह सदिश ए बी और ए सी के बीच में। अगर ये थीटा माना तो हम vector ए बी और ए सी लेंगे, अगर ये कोण हमने थीटा माना तो बी ए और vector बी सी लेंगे। तो यहाँ हमने मान लो यही थीटा माना तो हमें vector ए बी चाहिए और ए सी चाहिए। अभी जो हमने कॉस थीटा का फॉर्मूला अप्लाई किया उसी फॉर्मूले से हम इस त्रिभुज के लिए कोण ए बी सी ज्ञात कर सकते हैं। तो यहाँ कोण ए बी सी पूछा है, इसमें अपन को मेंशन कर दिया। तो देखिए ए बी सी मतलब ये कोण हो गया बी, ये ए, ये सी। तो हमें जो vector है वह vector निकालना है, vector बी ए और vector B C. Vector B A का मतलब O A minus A B, O A minus O B. दिए हुए सदिश है ए बी सी के शीर्षों के स्थिति सदिश, इसका मतलब ये सदिश vector ओ ए, ये सदिश vector ओ बी और ये vector ओ सी के मान है। यहाँ हमें पहला मान vector बी ए निकालना है, ओ ए माइनस ओ बी। इस सदिश में से इस ओ बी को माइनस किया, फोर आई माइनस का I three I, three I minus का टू जे माइनस का फोर जे माइनस का सिक्स जे। यहाँ के का कोई भी घटक नहीं है तो minus minus plus three K. Vector B C निकाला, बी सी का मतलब ओ सी माइनस ओ बी, इस vector में से इस vector को माइनस किया तो minus I minus I minus two I, five J minus four J plus का J, K minus minus three K, four K. Cos theta का formula vector B A dot B C upon mod B A mod B C. Cos theta B A dot B C दोनों का अदिश गुणनफल निकाला, तीन माइनस दो से गुणा हो गया माइनस का छः, माइनस छः एक से गुणा हो गया माइनस का छः और चार तीन से गुणा हो गया प्लस का बारह बटा रूट माइनस छः माइनस छः बारह। यहाँ पर जो भी मान है वो देखो डायरेक्ट जीरो के इक्वल हो गया, तो नीचे वाली वैल्यू को सॉल्व ही मत करो, डायरेक्ट एज इट इज लिख दो mod B A and mod B C. अगर ऊपर कुछ मान आ रहा होता तब हम इसकी वैल्यू भी निकालते, अब इसकी वैल्यू क्यों निकाले, टाइम वेस्ट करने की आवश्यकता नहीं है। जब इसका मान डायरेक्ट जीरो हो गया तो equal to zero, it means यहाँ क्या मान आ गया cos theta equal to zero, तो theta equal to pi by two, क्योंकि कॉस नब्बे डिग्री इक्वल टू जीरो, तो ऑप्शन नंबर डी।
नेक्स्ट question है, यदि vector ए vector बी दिया हुआ है तो ए प्लस बी व ए माइनस बी के मध्य का कोण है। अब जो जो सदिश निकालने के लिए कह रहा है वह सदिश निकालो और कोण ज्ञात करने के लिए कोस थीटा का फॉर्मूला अप्लाई कर दो। तो हम ए प्लस बी निकालते हैं, दोनों सदिश को जोड़ा, i plus three i four i cap, two j minus j plus j cap और minus three k plus two k minus k cap. A minus B दोनों vector को आपस में माइनस किया तो A minus B I minus three i minus two i cap plus two j minus minus plus three j cap minus three k minus two k minus five k cap. इन दोनों के बीच का कोण निकालना है तो cos theta equal to A plus B dot A minus B upon mod A plus B and mod A minus B. Solve किया, कॉस थीटा इक्वल टू इन दोनों सदिशों का अदिश गुणनफल निकाला, डॉट प्रोडक्ट किया तो minus eight plus three plus five. अब देखो इसको सॉल्व करने पर भी एट माइनस एट जीरो, तो नीचे वाली कैलकुलेशन करने की आवश्यकता नहीं है, एज इट इज लिख दो मोड ए प्लस बी और ए माइनस बी। इसको सॉल्व करने पर भी वैल्यू जीरो, तो cos theta equal to zero, इसका मतलब थीटा बराबर pi by two. Pi by two को अपन डिग्री में क्या बोलते हैं, नब्बे डिग्री, तो इसका ऑप्शन आ गया option number third. Next question, लंबाई तीन का एक सदिश जो सदिशों three i plus j minus four k cap तथा six i plus five j minus two k में से प्रत्येक सदिश पर लंब है। माना एक मात्रक सदिश, एक मात्रक सदिश माना R cap, L I cap, M J cap, N K cap. दिए गए सदिश, तो पहले वाले सदिश को vector ए माना three i plus j minus four k cap, इसका मात्रक सदिश निकाला, इसका मात्रक सदिश आएगा, इसके परिमाण का डिवाइड दिया तो मोड ए, मोड ए की जो वैल्यू है वो है root nine plus one plus minus four का स्क्वायर सिक्सटीन।
पहले हो गई root twenty six, nine plus one plus sixteen root twenty six, तो ये हो गया three upon root twenty six, one upon root twenty six J cap, four upon root twenty six K cap. Same इसी प्रकार से vector बी दिया हुआ है six I plus five J minus two K cap, mod of B ज्ञात किया thirty six plus twenty five plus four, forty root sixty five. अब हमें ऐसा सदिश निकालना है जो इन दोनों सदिश, हमने मात्रक सदिश माना है, इन दोनों सदिशों पर लंब है, दोनों सदिशों पर लंब है तो लंबवत की कंडीशन होती है A one A two plus B one B two plus C one C two बराबर जीरो। इस सदिश की इस सदिश के साथ मात्रक सदिश के साथ लंबवत condition A one A two B one B two C one C two equal to zero, और इसकी ही दूसरे सदिश के साथ जो कंडीशन आएगी L one L two M one M two N one N two equal to zero. दोनों सदिशों को आपस में सरल करेंगे तो हमें जो सदिश प्राप्त होगा वो मात्रक सदिश होगा। इसकी तीन लंबाई का मान चाहिए तो तीन लंबाई का जो सदिश होगा वह थ्री से मल्टीप्लाई करने पर मान आ जाएगा। इस question को हम ऑप्शन से आसानी से सरल कर सकते थे। Two I minus two J plus K, root four plus four plus one, तीन लंबाई तीन लंबाई तीन लंबाई, तीनों लंबाई के हैं। अब कंडीशन क्या पहचानने की, ये सदिश इसके साथ और इसके साथ दोनों के साथ में लंबवत की कंडीशन का पालन करना चाहिए। तो लंबवत की कंडीशन का पालन करें तो यहाँ इस ऑप्शन को यदि लिए हम तो ए वन ए टू, तीन को दो से गुणा किया छः, माइनस दो को एक से गुणा किया माइनस दो, एक को माइनस चार से गुणा किया माइनस चार इक्वल टू जीरो। पहले वाले सदिश के साथ लंबवत की कंडीशन का पालन कर रहा है। दूसरे वाले सदिश की बात करो तो ट्वेल्व इससे सॉल्व किया तो ट्वेल्व, फाइव माइनस टू से मल्टीप्लाई होकर माइनस का टेन और माइनस टू वन से मल्टीप्लाई होकर माइनस का टू, ये भी इक्वल टू जीरो। इसका मतलब ये वाला जो सदिश है वो दोनों के साथ में लंबवत की कंडीशन का पालन कर रहा है। इसका मतलब यदि ऑप्शन से सॉल्व करेंगे इससे टाइम ज़्यादा लगेगा। ऑप्शन से इस प्रकार का question, क्योंकि हमारे पास में सदिश दिया वही है, हमें कैलकुलेशन नहीं करने, हमें जो आंसर है उस पर टिक करना है। तो हमने एक ऐसा ऑप्शन लिया जो इन दोनों के साथ लंबवत की कंडीशन का पालन कर रहा है, तो वह ऑप्शन नंबर है ऑप्शन नंबर फर्स्ट। बाकी इसमें दो इक्वेशन बनेगी, उसको आपस में सॉल्व करेंगे वज्र गुणा विधि से। जैसे इससे सॉल्व किया तो ये आ जाएगा three upon root twenty six L plus M इससे मल्टीप्लाई हुआ one upon root twenty six plus N, last वाले से मल्टीप्लाई होगा, माइनस है लास्ट वाला, तो माइनस का four upon root twenty six. ये इक्वेशन नंबर आती है फर्स्ट इक्वल टू जीरो। इसी प्रकार से इस मोड बी का जब सदिश बी में भाग लगाएंगे तो हमें बी कैप प्राप्त होता six upon root sixty five L, M इससे मल्टीप्लाई हो गया तो फाइव, अभी आई कैप ही लिख दो, vector बी कैप लिख रहे हैं, तो five upon root sixty five J cap minus two upon root sixty five K cap. इसको इसके साथ में लंब की कंडीशन निकालेंगे। इस सेकंड वाले जो vector बी कैप है इसके साथ में लंबवत की कंडीशन निकाले तो एल, तो six L upon root sixty five, M को इस सेकंड वाले से मल्टीप्लाई किया प्लस का five M upon root sixty five minus N इस लास्ट वाले से मल्टीप्लाई हुआ तो two N upon root sixty five equal to zero. और किसी भी दो इक्वेशन को जब सरल किया जाता है तो हम हमेशा वज्र गुणा विधि से सॉल्व करते हैं। एल अपॉन एल वाले पद को छोड़ेंगे, ये दोनों मल्टीप्लाई माइनस ये दोनों मल्टीप्लाई, तो इस प्रकार से सॉल्व करके एल के नीचे सेकंड वाली टर्म माइनस एम और थर्ड वाली टर्म प्लस एन, इनके नीचे जो वैल्यू आएगी वो एल एम एन के वैल्यू आएगी, जिसका मान इस समीकरण में रखेंगे तो मात्रक सदिश आएगा। उसे तीन लंबाई का चाहिए तो उससे वापस तीन से गुणा करने पर तीन लंबाई का एक सदिश प्राप्त होगा, जिसे हम थ्री vector आर बोलेंगे। तो इस question को ऑप्शन से सॉल्व करना ज़्यादा इजी है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका आंसर है। नाइनटीन question है, सदिश two I plus A J plus K cap सदिश two I minus J minus K के लंबवत होगा यदि, अब दो सदिश लंबवत होते हैं तो लंबवत की condition A one A two plus B one B two plus C one C two equal to zero, तो टू टू से मल्टीप्लाई हुआ तो फोर, ए माइनस वन से मल्टीप्लाई हुआ तो A plus one minus one से मल्टीप्लाई हुआ तो minus one equal to zero. Solve कर दो, A equal to four minus one three, option number four. Next, सदिश आई जे के का सदिश जे के अनुदिश प्रक्षेप होगा। हम जानते हैं किसी सदिश, इसको यदि vector ए माना, ये यदि vector सी है तो vector ए का प्रक्षेप निकालना है, तो vector ए का जो प्रक्षेप है उसका फॉर्मूला हमने देखा था A dot B cap, A dot B cap मतलब A dot vector B upon mod of B, क्योंकि बी कैप का जो फॉर्मूला होता है सदिश बटा सदिश का परिमाण, ए डॉट बी इसको इसके साथ में डॉट किया तो I dot J zero, J J से गुणा होता है केवल J dot J equal to one, K dot K, K dot J equal to zero. Mod of B, इस बी वाले सदिश का परिमाण केवल जे है तो इसका परिमाण भी हो जाएगा अंडर रूट, इसका परिमाण क्या होगा अंडर रूट आई का गुणांक नहीं है जीरो, वन प्लस जीरो, तो इसका परिमाण वापस किसके बराबर हो गया एक के बराबर, तो one upon one is equal to one, तो option number first. Next question, A minus B cross A plus B का वैल्यू निकालनी है। A minus B cross A plus B, सदिश गुणनफल चाहिए तो पहले ए क्रॉस ए, एक एक से मल्टीप्लाई करते जाओ, सॉल्व करते जाओ, A cross A plus A cross B, फिर माइनस बी को ए के साथ में किया मल्टीप्लाई तो माइनस का बी क्रॉस ए, फिर माइनस बी को बी के साथ में मल्टीप्लाई किया तो माइनस का बी क्रॉस बी। सदिशों के दो सदिशों का जो सदिश गुणनफल पड़ा था हमने हमने उसमें एक कंडीशन, एक नोट देखा था कि किसी सदिश को जब स्वयं के साथ में सदिश गुणनफल किया जाता है तो उसका मान सदैव शून्य के बराबर होगा। तो ये तो बन गया जीरो, ये बन गया जीरो, बचा अपने पास ए क्रॉस बी, यहाँ बी क्रॉस ए है। दो सदिशों का सदिश गुणनफल क्रम विनिमय नियम का पालन नहीं करता, अगर उनकी दिशा को परिवर्तित कर दिया जाए तो एक ऋणात्मक चिन्ह प्राप्त हो जाता है साथ में, तो माइनस माइनस प्लस और ये हो गया ए क्रॉस बी, दोनों को आपस में जोड़ा तो two A cross B, option number first. Next question है, यदि ए तथा बी दो ऐसे सदिश हो कि ए डॉट बी बराबर जीरो तथा ए क्रॉस बी बराबर जीरो। देखिए पहली कंडीशन ए तथा बी समानता सदिश है, देखना ए डॉट बी बराबर जीरो, यदि कोई दो सदिश का अदिश गुणनफल जीरो है इसका मतलब दोनों सदिश परस्पर लंबवत होते हैं, ये दोनों सदिश परस्पर लंबवत है, परपेंडिकुलर का साइन, लंबवत का sign. Second condition A cross B बराबर जीरो, अगर दो सदिशों का सदिश गुणनफल जीरो है तो दोनों समांतर होते हैं, क्योंकि इसका जो फॉर्मूला होता है वो mod A mod B sine theta होता है। थीटा की जगह जीरो रखेंगे तो ही ए क्रॉस बी का मान जीरो प्राप्त होता है, इसका मतलब इस कंडीशन से ए बी के समांतर हो गया। लेकिन दोनों सदिश एक साथ दोनों स्थितियों का पालन करें संभव नहीं है। अगर एक सदिश vector ए vector बी के लंबवत है तो समांतर नहीं हो सकता, और यदि कोई अन्य सदिश पहले वाले सदिश के समांतर है तो लंबवत नहीं हो सकता, तो दोनों में से एक ही कंडीशन को सेटिस्फाई करेगा, एक कंडीशन को सेटिस्फाई नहीं करेगा। जबकि एग्जाम्पल में तो कह रहा है कि दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए, केवल समांतर नहीं है, केवल लंबवत नहीं है, या तो ए या बी शून्य सदिश है। अब दोनों में से कोई भी एक सदिश शून्य है, यहां पर शून्य सदिश रख दो तो जीरो को किसी भी सदिश से गुणा करोगे तो zero i zero j zero k, उस दूसरे वाले सदिश के आई जे के के घटक से गुणा होगा तो जीरो ही प्राप्त होगा। मतलब यदि इन दोनों में से कोई शून्य सदिश है, ये कंडीशन सेटिस्फाई हो रही है। इन दोनों में से भी यदि कोई एक सदिश जीरो है तो इसको सॉल्व कैसे करते थे हम, आई जे के, ए vector लिख रहा हूं A one B one C one, और मैंने बी vector को जीरो मान लिया, जीरो जीरो जीरो। सारणी की किसी भी एक पंक्ति के सभी अवयव शून्य हो जाए तो उस सारणी का मान जीरो हो जाता है। इसका मतलब ए या बी दोनों में से कोई यहाँ जीरो हो रहा है तो इस कंडीशन को भी सेटिस्फाई कर रहा है। मतलब दोनों में से कोई एक जीरो है तो दोनों कंडीशन एक साथ सेटिस्फाई हो रही है, संतुष्ट हो रही है। इसका मतलब जो ए है या बी है दोनों में से कोई ना कोई एक सदिश शून्य सदिश होना आवश्यक है। ऑप्शन नंबर थर्ड। तेईसवा question है six i plus two j plus three k व three i minus six j minus two k के लंबवत इकाई सदिश ज्ञात कीजिए। अब हमने सदिश गुणनफल में पढ़ा था, ये vector ए, ये vector बी, ये थीटा, तो इनके जो लंबवत इकाई सदिश होता है वो इस दोनों के लंबवत होता है, जिसे हम ए क्रॉस बी बोलते थे, और वही एन कैप होता है। तो इन दोनों के जो अभिलंब सदिश होता है एन कैप, वो होता है A cross B upon mod A cross B. तो यहाँ सबसे पहले हम ए क्रॉस बी निकालेंगे। पहले वाले vector को यदि vector ए, दूसरा वाला जो सदिश दिया है उसको vector बी माना, तो A cross B I cap j cap k cap. A vector का मान छः दो तीन और दूसरे वाले का मान रख दिया three minus six minus two. प्रसार किया सारणी का पहली पंक्ति के रेस्पेक्ट में, पहली पंक्ति के सापेक्ष किया तो आई कैप, ये मल्टीप्लाई हुआ minus two, two minus two से मल्टीप्लाई होकर माइनस फोर, फिर माइनस और माइनस सिक्स थ्री से मल्टीप्लाई होकर माइनस एटीन और minus minus plus eighteen. Second वाले का जो साइन लेते हैं वो negative, plus minus plus sign चलता है, माइनस जे वाली पंक्ति और स्तंभ को छोड़ेंगे तो छः माइनस दो से मल्टीप्लाई हुआ माइनस का ट्वेल्व, माइनस थ्री थ्री से मल्टीप्लाई हुआ nine, plus k cap, six minus six से मल्टीप्लाई हुआ minus thirty six, minus three two से मल्टीप्लाई हुआ सिक्स, सॉल्व किया फोर्टीन आई कैप।
प्लस का ट्वेंटी वन जे कैप, यहाँ माइनस फोर्टी टू के कैप। अब इसी का परिमाण निकाल कर डिवाइड लगाना है। अब परिमाण निकालने के लिए इतनी बड़ी कैलकुलेशन क्यों करो, जो कुछ कॉमन आ रहा है कॉमन निकालो। इनमें से seven common, two I plus three J minus का सिक्स के कैप। अब इसका मोड निकाला वापस, तो इसका मोड आएगा mod of A cross B, root seven का तो सेवन, क्योंकि सेवन का स्क्वायर होगा फोर्टी नाइन, उसका वापस रूट करेंगे तो सेवन तो बाहर आ गया। जो कांस्टेंट नंबर है वो एज इट इज लिख दो, बाकी आई जे के के जो घटक है उनका स्क्वायर कर दो, four plus nine plus thirty six, seven multiply यहाँ पर हो गया root forty nine, root forty nine को अपन लिख सकते हैं सेवन फोर्टी नाइन। तो मोड ए क्रॉस बी की वैल्यू फोर्टी नाइन। अब हमें फाइंड करना है एन कैप, और एन कैप का फॉर्मूला था A cross B mod of A cross B. A cross B की वैल्यू हम निकाल चुके थे seven, two I three J minus six K upon नीचे फोर्टी नाइन है, forty nine mean seven multiply seven, seven से सेवन कैंसिल, तो इसका जो वैल्यू है, मान है two I plus three J minus six K upon seven, option number third. Next question है, किन्हीं भी सदिशों ए बी सी के लिए इस पूरे का क्या मान ज्ञात होगा वो हमें पहचानना है। देखिए इसको आगे सॉल्व किया तो A cross B plus A cross C, यहाँ बी को सी और ए से मल्टीप्लाई किया तो plus B cross C plus B cross A, C cross A plus C cross B, A cross B plus A cross C plus B cross C, B cross A, इनकी दिशा को आपस में परिवर्तित कर दो, चिन्ह change, A cross B, C A, जबकि यहाँ ए सी है इसकी दिशा को चेंज कर दिया, माइनस का ए क्रॉस सी, और ऐसे यहाँ पर B cross C, A cross B से A cross B, A cross C से A cross C, B cross C से B cross C cancel, value आ गई zero, option number A. Next question है, यदि ए व बी दो सदिश हो तो ए क्रॉस बी का स्क्वायर होगा। इसको चाहो तो ऑप्शन से भी सॉल्व कर सकते हैं, और हम एक फॉर्मूला जानते हैं, उस फॉर्मूले की सहायता से भी इसको हल किया जा सकता है। अब ऑप्शन से सॉल्व करें, यहाँ A dot B, B dot A, तो ये आपस में इक्वल, तो ए डॉट बी का square minus mod A square mod B square, यहाँ मल्टीप्लाई किया mod A square mod B square minus A dot B A dot B, तो ए डॉट बी का स्क्वायर, तो इसका ऑप्शन नंबर ये होगा। कैसे, अब इसका फॉर्मूला हम जानते हैं, ए क्रॉस बी का square plus A dot B का square equal to mod A square mod B square, ये हम पढ़ चुके थे। अब यहाँ केवल इसकी वैल्यू पूछी है, तो ए क्रॉस बी का square equal to mod A square mod of B square minus A dot B का होल स्क्वायर। और ये जो मान है ये सेकंड नंबर से प्राप्त हो रहा है। इन दोनों को गुणा करेंगे तो ए डॉट ए मतलब mod A square mod B square, फिर बीच में माइनस का साइन आता है, A dot B B dot A, B dot A A dot B के ही समान होता है, तो दोनों को गुणा करेंगे तो ए डॉट बी का square, option number second. Next, A dot B बराबर A dot C, A cross B बराबर ए क्रॉस सी और A not equal to zero है तो कंडीशन पहचाननी है। यहाँ इन दोनों को देखो, एक निरसन नियम होता है, निरसन नियम का मतलब cancellation rule. A dot B A dot C, A cancel हो गया तो बी बराबर C, A cross B A cross C, A से ए कैंसिल तो बी बराबर C. Simple short trick, short से ही अपन इसको सॉल्व कर रहे हैं। A not equal to zero तो बी इक्वल टू सी, तो ऑप्शन आ जाएगा बी इक्वल टू सी। अगर हम इसको वैसे देखना चाहें तो ए डॉट बी बराबर ए डॉट सी, हमने कैंसिलेशन रूल से तो देख लिया, इसको लेफ्ट साइड में लेकर आ जाओ तो A dot B minus A dot C equal to zero. कुछ कॉमन आ रहा है इसमें से, ए और dot, A dot A dot common, क्या बच गया, बी माइनस सी बच गया इक्वल टू जीरो। दो सदिशों का अदिश गुणनफल जीरो है, तो हम जानते हैं दोनों में से कोई ना कोई एक सदिश शून्य होना आवश्यक है। इसमें या तो ए बराबर जीरो होगा और या फिर बी माइनस सी बराबर जीरो होगा। लेकिन सवाल में कह रहा है A not equal to zero, मतलब ये वाली जो कंडीशन है ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि सवाल में ही कह दिया कि A not equal to zero तो B minus C equal to zero होगा, और B minus C equal to zero है तो बी बराबर सी। सेम इसी प्रकार से यहां से भी हम सॉल्व कर सकते थे, option number C. Next question, mod A बराबर टू, मोड बी बराबर फाइव और A cross B equal to eight, तो ए डॉट बी का मान है। अभी अभी हमने एक सारणिक वाला सवाल देखा था जिसमें एक फॉर्मूला आया था, उसी फॉर्मूले पर आधारित है। सवाल पढ़े और जो फॉर्मूला माइंड में है वो डायरेक्ट फॉर्मूले पर अपना फोकस आ जाना चाहिए। क्रॉस है, डॉट है और दोनों के मोड है, तो इनके बीच में क्या रिलेशन होता है, ए क्रॉस बी या प्लस करके ही लिख दो, plus A dot B mod of A square mod of B square. तो ए क्रॉस बी का मान आठ है, ये हो गया सिक्सटी फोर, इसकी वैल्यू हमें निकालनी है।
Equal to mod A square की वैल्यू फोर और मोड बी स्क्वायर की value twenty five. Mod A dot B का whole square equal to hundred minus sixty four thirty six. ये वैल्यू ए डॉट बी के स्क्वायर की आ गई तो ए डॉट बी का मान root thirty six equal to six, option number fourth. Next question, A cross I का होल स्क्वायर, ए क्रॉस जे का whole square plus A cross K का होल स्क्वायर, इसको सॉल्व करते हैं। vector ए, जैसे डॉट वाला सवाल था वैसे ये क्रॉस वाला सवाल है, इसमें भी हमें सदिश मानना पड़ेगा। Vector A equal to I cap J cap K cap, A one A two A three या A one B one C one, A one A two A three मान लिया, मान लो, तो mod of A square equal to हो जाएगा A one square plus A two square plus A three square. यहाँ पर इसकी वैल्यू सॉल्व कर रहे हैं, इसकी वैल्यू डायरेक्ट मान लिख रहा हूँ, एक बार क्रॉस करना है हमें आई के साथ में, तो इसको जब आई के साथ में क्रॉस किया तो I cross I zero, J cross I, J cross I विपरीत डायरेक्शन में इसका मान माइनस का के कैप हो जाएगा, I cap J cap K cap. सारणी के सहायता से प्रसार करने की आवश्यकता नहीं है, आगे केवल एक ही सदिश दिया हुआ है, केवल आई कैप, तो I cross I zero, J cross K, देखो जे क्रॉस के अपोजिट डायरेक्शन में तो माइनस के के बराबर होगा, तो इस वाली कंडीशन को हम लिख सकते हैं माइनस ए टू तो चल ही रहा है, ए टू के कैप, फिर आगे चल रहा है के क्रॉस आई, ए थ्री है तो के क्रॉस आई, देखो के क्रॉस आई इसी डायरेक्शन में है, क्लॉकवाइज में ही है, तो इसका मान प्लस का जे, ये हो जाएगा ए थ्री जे कैप, इसके मोड का स्क्वायर, यहाँ मोड का स्क्वायर चल रहा है। सेकंड वाली आगे जो कंडीशन है, यहाँ पर इसको मल्टीप्लाई करना है अब जे के साथ, अब जे के साथ में मल्टीप्लाई करेंगे तो I cross J, I cross J की जो वैल्यू है वो प्लस के के बराबर है, तो यहाँ A one K cap, J cross J equal to zero और K cross J, K cross J opposite direction में एंटी क्लॉकवाइज में हो गया तो माइनस का आई, तो माइनस का ए थ्री आई कैप का स्क्वायर। थर्ड वाली कंडीशन में क्रॉस प्रोडक्ट किया के के साथ, जब हम इसको के के साथ में सदिश गुणनफल निकालेंगे तो I cross K, I cross K हो गया माइनस जे के बराबर, तो minus A one J cap, J cross K, J cross K हो गया प्लस का आई कैप।
plus A two J cross K I cap और के क्रॉस के हो गया इक्वल टू जीरो का स्क्वायर। अब इनका मोड परिमाण निकालेंगे और उस अंडर रूट में जो मान आएगा उसका स्क्वायर करेंगे तो अंडर रूट डायरेक्ट कैंसिल हो गया। तो हमारे पास में इसका परिमाण निकालने पर क्या मान आया, माइनस ए टू का स्क्वायर मतलब A two square A three square, आगे वाले का मोड निकाला A one square A three square और थर्ड वाली जो सदिश है उसके परिमाण का मान निकाला तो A one square plus A two square, A one square A one square A two square A two square A three square A three square, सारे के सारे पद जो है वो डबल हो गए, double two A one square A two square A three square और टू, इसकी वैल्यू हम निकाल चुके थे ऊपर मोड ऑफ ए स्क्वायर, तो ऑप्शन हो गया two mod A square, option number second. उस समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके विकर्ण ए और बी दिए हुए हैं। समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल हमने देखा था, यदि दो आसन्न भुजाएं पता है तो vector A cross vector B, ये डायरेक्ट हमने फॉर्मूला देखा भी था डेरिवेशन से। इसमें विकर्ण दे दिए, समांतर चतुर्भुज के विकर्णों का विकर्ण दिए हुए हैं, तो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल फॉर्मूला होता है एक बटा दो इंटू विकर्णों का गुणनफल, एक बटा दो ए क्रॉस बी। इसको सरल करें, A cross B I cap J cap K cap three one minus two one minus three four. प्रसार करेंगे वही पहली पंक्ति के सापेक्ष, तो four minus minus three minus two से मल्टीप्लाई होकर प्लस सिक्स माइनस का जे, फोर थ्री से मल्टीप्लाई होकर twelve minus minus two one से मल्टीप्लाई हुआ तो minus minus plus two plus K cap, four three minus three से मल्टीप्लाई होकर माइनस नाइन माइनस और वन मल्टीप्लाई होकर one minus two I minus का फोर्टीन जे और माइनस का ten K cap. Mod A cross B root two four हो गया प्लस फोर्टीन का स्क्वायर वन नाइन सिक्स और टेन का स्क्वायर हंड्रेड ये आ गया रूट थ्री हंड्रेड, इसको लिख सकते हैं टेन रूट थ्री। विकर्णों का गुणनफल जो समांतर चतुर्भुज का क्षेत्रफल है वो फॉर्मूला हो जाएगा एक बटा दो mod of A cross B. इसमें टेन रूट थ्री में टू का डिवाइड दो तो फाइव रूट थ्री, तो इसका जो आंसर आ जाएगा five root three, option number second. Next question, A B C तीन असमतलीय सदिश है। असमतलीय, असमतलीय शब्द इसलिए लिखा क्योंकि इनको हम तीन सदिशों के अदिश गुणनफल में व्यक्त कर सकते हैं। और हमने एक पॉइंट पढ़ा था, यदि कोई भी तीन सदिश समतलीय है, एक ही तल में है, तो उन तीनों सदिशों का अदिश गुणनफल शून्य के बराबर होता है। इसलिए यहाँ पर असमतलीय शब्द दिया हुआ है, उसको सॉल्व करना है। तो देखिए A dot B cross C upon में है C cross A dot B plus B dot A cross C upon C dot A cross B. Solve किया, एक जगह क्रॉस एक जगह डॉट, तो इसे हम ए बी सी तीन सदिशों का अदिश गुणनफल जिसे हम इस प्रकार से व्यक्त करते हैं लिख सकते हैं। नीचे वाला पहला सदिश सी ए बी, तो इसको लिख सकते हैं सी ए बी प्लस ये हो गया बी ए सी, और इसके नीचे जो मान है वो हो गया सी ए बी। चेंज करके देखते हैं क्रमागत रूप से, या ऊपर और नीचे वाले स्टेप को सेम बनाना है। यहाँ ए बी सी है ऊपर, नीचे मैं ए बी सी लिखना चाहूँ तो ए बी सी क्रमागत रूप से चेंज हो रहा है, कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, चेंज करके लिखा जा सकता है। प्लस ऊपर बी ए सी है, नीचे वाले स्टेप को मैं बी से स्टार्ट करूं तो बी से स्टार्ट करूंगा तो देखो बी से स्टार्ट करूं तो बी के बाद में सी आना चाहिए, जबकि यहाँ पर केवल पहले और तीसरे वाले को चेंज करूंगा तो बी ए सी बनेगा। तो केवल दो सदिशों को चेंज कर रहा हूं बी ए सी, और दो सदिशों को चेंज करते तो उसका चिन्ह ऋणात्मक हो जाता है। ये कट गया वन, ये कट गया, और प्लस माइनस माइनस होकर माइनस वन और plus one minus one equal to zero, option number first. यदि ए बी सी तीन असमतलीय सदिश है, फिर A plus B, B plus C, C plus A, ये भी हम डायरेक्ट एक गुणधर्म जानते हैं। जब तीन सदिशों के अदिश गुणनफल में एक पद में दो या दो से अधिक सदिश है तो उसे हम दो या दो से अधिक सदिशों के गुणनफल में लिख सकते हैं। तो ये वाली जो स्टेप है इसे हम लिख सकते हैं ए बी सी, पहले पहले सदिश, फिर इनके बाद में प्लस का साइन है तो प्लस बी सी ए, दूसरे सदिशों को लिख दिया। ये चल रहा है ए बी सी, इसे क्रमागत रूप से चेंज किया तो A B C, A B C plus A B C ये हो गया टू।
A B C, option number second. Next question, सदिश two I minus J plus K, I plus two J minus three K और three I plus lambda J plus five K समतलीय है तो लैम्डा का मान ज्ञात कीजिए। अगर कोई से भी तीन सदिश समतलीय है, यदि तीन सदिश समतलीय सदिश हो तो अभी जो मैंने कंडीशन बोली थी वो वही कंडीशन यहाँ पर यूज हो रही है कि उन तीनों का जो सदिश गुणनफल है, तीनों सदिशों का जो अदिश गुणनफल है वो जीरो के बराबर होगा। इसका मतलब A B C equal to zero. यहाँ पर पहला सदिश ये यदि vector ए, ये यदि vector बी, ये यदि vector सी है तो उनका अदिश गुणनफल जीरो के बराबर होगा। और उसे हम सॉल्व कैसे करते थे, सारणी की सहायता से। पहला वाला vector ए, पहला वाला vector A two minus one plus one, दूसरा वाला हो जाएगा वन टू माइनस थ्री, ये हो जाएगा three lambda five equal to zero. प्रसार किया, पहली पंक्ति के सापेक्ष इसका प्रसार कर देते हैं, two ten minus minus three lambda, lambda से मल्टीप्लाई होकर minus minus plus three lambda, second वाले का साइन नेगेटिव और माइनस एक पहले से है तो माइनस वन, माइनस से मल्टीप्लाई होकर plus one, one five minus और माइनस थ्री थ्री से मल्टीप्लाई होकर minus nine, minus minus plus nine, फिर प्लस वन प्लस का लैम्डा माइनस का सिक्स इक्वल टू जीरो। इसको सॉल्व किया, twenty plus six lambda plus fourteen plus lambda minus six equal to zero. Six lambda plus lambda seven lambda, twenty fourteen minus six eight, तो twenty eight plus twenty eight equal to zero, seven lambda equal to minus twenty eight and lambda equal to minus four, option number fourth. Next question, I J K परस्पर लंबवत इकाई सदिश है तो आई के जे का मान होगा, आई के जे इसका मान ज्ञात करना है तो इसे हम क्या लिख सकते हैं, I dot K cross J. Solve किया, I dot K cross J का मान आई जे के, तो के क्रॉस जे का मान माइनस आई के बराबर, ये हो गया minus I minus I dot I equal to one, value आ गई माइनस वन।
Next twenty fourth, A B A cross B, तीन सदिश है तो तीन सदिश मैट्रिक्स ब्रैकेट के रूप में है, इसका मतलब ये तीन सदिशों का अदिश गुणनफल है। इसे हम सॉल्व करना चाहे तो क्या लिख सकते हैं, पहला डॉट दूसरा क्रॉस तीसरा। अब पहला सदिश ए क्रॉस बी ले लो तो इसे हम लिख सकते हैं ये A cross B dot A cross B, पहला ए दूसरा बी, तो पहला क्रॉस दूसरा डॉट तीसरा, मतलब तीन सदिशों के अदिश गुणनफल में एक क्रॉस के रूप में होगा सदिश गुणनफल में और एक डॉट प्रोडक्ट के रूप में होगा। तो हमने ये दो सदिश थे इसलिए इसको अकेला मान लिया और इन दोनों सदिश को एक साथ लिखा जिनका क्रॉस प्रोडक्ट आ गया, तो A cross B dot A cross B, ये भी एक सदिश है, ये भी एक सदिश है, और हम जानते हैं दो सदिश जो सेम है स्वयं है उनका डॉट प्रोडक्ट उसके परिमाण के स्क्वायर के बराबर होगा, तो इसका जो मान आ जाएगा हो जाएगा ए क्रॉस बी के मोड का स्क्वायर, ऑप्शन नंबर सेकंड। उस समांतर षट्फलक का आयतन ज्ञात कीजिए जिसकी आसन्न कोरे, समांतर चतुर्भुज के लिए हमने देखा था ए क्रॉस बी, समांतर षट्फलक का आयतन निकाला जाता है और समांतर षट्फलक का आयतन होता है ए बी सी, मतलब जो तीन आसन्न सदिश है उन तीनों सदिशों का अदिश गुणनफल जो होगा वह समांतर षट्फलक का आयतन कहलाता है। तो इसे हम vector A vector B vector C के रूप में सोल्व करें तो two minus three four one two minus two three minus one plus one, और जैसे अभी हम इसका प्रसार कर रहे थे सारणी की सहायता से वैसे आप इसको हल कर सकते हैं। ये सवाल सॉल्व की। Next question thirty six, A plus B dot B plus C cross A plus B plus C, A plus B dot B plus C cross A plus B plus C, A plus B as it is dot B plus C को इस A plus B plus C के साथ में सदिश गुणनफल किया तो B cross A, B cross B, B को सी के साथ में cross product B cross C plus C को ए के साथ में सदिश गुणनफल C cross A plus C cross B plus C cross C. दो सदिशों का जो स्वयं आपस में इक्वल सदिश है, समान सदिश है, उन दोनों का सदिश गुणनफल शून्य के बराबर होता है। ये हो गया जीरो, सी क्रॉस सी हो गया जीरो।
A plus B dot B cross A, B cross C, C cross A, और नेक्स्ट जो सदिश है वो सी क्रॉस बी, यहाँ बी क्रॉस सी पहले आ चुका था तो इसकी दिशा को परिवर्तित करके लिखा तो माइनस का बी क्रॉस सी आ गया। बी क्रॉस सी से B cross C cancel, A plus B, B plus A, B cross A plus C cross A. A को इसके साथ में डॉट किया, फिर बी को डॉट करेंगे, फिर ए को आगे वाले के साथ और बी को फिर आगे वाले के साथ में डॉट प्रोडक्ट किया, तो वैल्यू आ गई इसकी A dot B cross A plus A dot C cross A. ऐसे ही बी को भी दोनों के साथ में डॉट प्रोडक्ट किया तो plus B dot B cross A plus B dot C cross A. ये तीन सदिशों के अदिश गुणनफल के रूप में प्राप्त हो गए चारों मान, जिसे हम A B A, A C A, B B A, B C A के रूप में लिख सकते हैं। अब हमने एक गुणधर्म पढ़ा था, यदि तीन सदिशों के अदिश गुणनफल में कोई भी दो सदिश समान है तो उन दोनों का मान, उन उस तीनों सदिशों के अदिश गुणनफल का मान शून्य होता है। ये जीरो, ये जीरो, यहाँ पर भी बी बी सेम है जीरो, तो इसकी वैल्यू आ गई केवल बी सी ए। अब इसको यदि हम क्रमागत रूप से चेंज करें सीक्वेंस से, तो ए, ए के बाद में बी, बी के बाद में सी, जिसे हम ए बी सी लिख सकते हैं, तो इसका ऑप्शन नंबर सेकंड आंसर हो जाएगा। तो आज हमने सदिशों के कुछ question लिए थे जिन्हें हमने सरल किया। अब नेक्स्ट क्लास में हम नए टॉपिक के साथ उपस्थित होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।